नमस्कार दोस्तों चलिए आज की नए ट्रिक की बारें बात करते हैं वह है एक मिनी जगनेटर जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना वह है मिनी जगनेटर तो कैसे आप जगनेटर अपने घर पे बना सकते हैं उसके लिए आपको एक साधारान सी मोटर चाहिए ऐसे ये ये एक साधारान सी मोटर है जी हाँ दोस्तों एक समान तो ये हो गया दूरसा इस्टुमेंट हमें चाहिए आप लोगों ने तो आप लोग के घरों में तो कूलर जरूर होगा कूलर में स्विमिंग एक मोटर होती है जी हां स्विमिंग मोटर ऐसा होता है जी हां दोस्तों ये ये कूलर की मोटर है जी हां स्विमिंग मोटर इसे बोला जाता है आपको एक इस्टुमेंट और चाहिए टेस्ट करने के लिए साधाराण सी जालर एलेडी जालर और एक 12 बोल्ट की बैटरी चाहिए यह 12 बोल्ट की आपको बैटरी चाहिए चलिए इसका कैसे यूज कर रही और कैसे चलाएं से चलिए इस ट्रिक की माध्यम से अभी आपको बताते है लेट सी दा वीडियो हम इस स्वीमिंग मोटर को इधर से खोल कर पूरा इसको निकाल देंगे और ऐसा कर देंगे आप लोग देख सकते हैं उस उपर वाले कवर को निकाल कर यह ऐसा हम कर देंगे इसे वो जो छोटी मोटर थी हमारी 12 बोल्ट की उसको ऐसे करके हम ऐसे कर देंगे देख सकते हैं आप लोग यह आगई चलिए इसको हम टेस्टिंग कर लेते हैं अपना इसको कनेक्ट करेंगे अप साथ में पहले हम यहाँ पर 12 बोल्ट की सप्लाई दे देंगे अपना यह हमारा सप्लाई हो चुका है यह देख सकते हैं आप लोग 12 बोल्ट की बेटर से सप्लाई हो चुका है अब इसमें हम अपना यह LED जहालाड कनेक्ट करेंगे जी धूस्तों इसी पीछे वाले टर्मिनल में अपना LED जहालाड कनेक्ट करेंगे है यह मार दो टर्मिनल से हमʟ जहालाड की यह दोनों टर्मिनल हम connect कर दोनों इसमें positive और negative होता नहीं है कि इसको ने connect कर दिये इसको हमने इसमें इसको सावधानी पुरोग कीजिएगा क्योंकि इसमें से AC current निकलेगा क्योंकि हमारे यह मोटर DC current आ रहा है इसमें से AC डारेक्ट निकलेगा आप अब दोनों टर्मिनल को साथ में चुशेगा आप दोनों टर्मिनल को साथ चुएंगे तो आपको जटका महसूस कर देगा इस को हम कनेक्ट कर देंगे सीधे ऑफ इसको आउन करके देखते हैं हमारी यह एलीडी हेलार चलती है की नहीं आप लोग अंभेरे में देख सकते हैं कैसे यह जगमगा रही है आसा करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा धन्यवाद दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स पर वाचिंग मैं इस वीडियो